नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु 31 इयर्स है। अब ये जो पाम है, इनके दो चीज़ें मतलब है, इनका कहने का मतलब है, इनकी एक्सीडेंट हुए है, इन्होंने इंग्लिश में लिखा है और मेरी थोड़ी सी इंग्लिश उतनी पावरफुल नहीं है। इनके एक्सीडेंट हुए और ये बार बार बचे हैं उस एक्सीडेंट में से। तो जो एक्सीडेंट वाला रोल है, एक तो इनके लगभग 16 साल के आसपास एक राहु रेखा ने काटा है, इस पीरियड में हो सकता है ज़बरदस्त कोई मार लगी हो इनको। एक इनके लगभग उसके चार साल पहले 12 साल के आसपास, ये दो पीरियड में कोई ना कोई ऐसी घटना इनके जीवन में हुई हो सकती है। और एक यहाँ पर तो काफ़ी एक खड्डे जैसी स्थिति है, तो ये पीरियड 100 परसेंट इनके जीवन का उत्तम गया नहीं होगा, कहीं ना कहीं खराब गया होगा। दूसरा इनका कहना है कि जीवन में इनको बहुत ज़्यादा अचीव करना है और इन्होंने फिगर बताया 2000 से लेके ढाई हज़ार करोड़ तक। अब मैं किसी को अमाउंट वाइज तो नहीं कह सकता, पर ये जो पाम है, मैं इस पाम को देखकर बात कर रहा हूं। मैंने ऐसे कई परिवार देखे जिनके हाथ में कोई दम नहीं होता, पर उनके परिवार में किसी एक व्यक्ति के पास इतनी अच्छी साइनें आ जाती है कि पूरा परिवार ह्यूज लेवल की वेल्थ में खेलता है। तो ये तो हो गई परिवार की बात। अब इनका जो एम्बिशियस है, इनके यार दोस्त उस लेवल के हैं, तो इनका एम्बिशियस 2000 से ढाई हज़ार करोड़ के आसपास की संपत्ति जमा करने का है और इनके यार दोस्त भी उसी लेवल के आसपास के लोग हैं। अब यार दोस्त जो इनके दिख रहे वो ये शुक्र पर्वत देखिए, और यहाँ पर बहुत सारी शुक्र रेखा है। जब इतनी सारी शुक्र रेखा है तो व्यक्ति को धन मिलता है, खर्च भी अधिक करता है और लाइफस्टाइल भी उसकी व्यक्ति की काफ़ी हाई रहती है। ये अग्री करता हूँ मैं, उसमें ना नहीं। इनका अंगूठा भी बैंड हो रहा है तो दोस्ती यारी भी अच्छी खासी होगी, पर वो लेवल इस पाम पर जरा भी दिख नहीं रहा है। इस पाम के हिसाब से उसके वन परसेंट वाला भी लेवल शो नहीं हो रहा है। हाँ, वन परसेंट के आसपास या टू परसेंट के आसपास ये पहुंच सकते हैं जो इनका एम्बिशियस है इस पाम के हिसाब से। पर परिवार में किसी व्यक्ति के हाथ में शुभ साइन आ जाए तो उस व्यक्ति के कारण भी व्यक्ति ट्रिमेंडस ग्रोथ करता है, ट्रिमेंडस ग्रोथ। और ऐसे कई परिवार मैंने अपने जीवन में देखे, कई परिवार। किसी बच्ची के हाथ में अच्छी साइन आ जाए या वाइफ के हाथ में अच्छी साइन आ जाए तो भी व्यक्ति कहाँ से कहाँ निकल जाता है।
तो ये चीज़ हो सकती है, पर इस पाम पर वो समृद्धि नहीं दिख रही है जो ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं। हाँ, पर रुकावटें भी इनके जीवन में नगण्य सी है, बहुत ज़्यादा रुकावटें नहीं है। ग्रोथ अच्छी होगी, पर वो लेवल की ग्रोथ इस पाम में तो नहीं दिख रही है। उसके लिए बहुत जगह पर आपको फिश साइन की रिक्वायरमेंट होती है, जैसे शुक्र माउंट पर फिश का होना बहुत ज़रूरी है, सन माउंट पर फिश होनी चाहिए, बुध पर्वत पर होनी चाहिए, मंगल पर होनी चाहिए। ये ऐसी ऐसी जगहों पर अगर वो भी सुंदर, अति सुंदर फिश साइन होनी चाहिए, तब जाकर वो लेवल प्राप्त होता है। हाँ, हो सकता है आपके घर में किसी मेंबर के हाथ में हो, आपके पत्नी के हाथ में हो, तो मैं उस चीज़ का इनकार नहीं करता। मैं वर्तमान समय में आपके हाथ को देखकर जजमेंट दे रहा हूँ। हाँ, रुकावटें नील बटा नील है, प्रोग्रेस करते रहोगे और अच्छी खासी प्रोग्रेस करोगे, पर जो एक्सपेक्टेशन है वो इस पाम पे शो नहीं हो रही है। अब इस पाम को देखें तो यहाँ पर एक अच्छी सी लाइन बन रही है। ऐसे लोग समझदार होते हैं और समझदारी पूर्वक अपने जीवन को जो अपॉर्चुनिटी आती है उसको अच्छी तरह से ग्रैब कर पाते हैं। <coughs> सॉरी, ये पाम कंप्लीट <coughs> स्क्वेरिश है। जब इस तरह का स्क्वेरिश पाम होता है तो व्यक्ति मेहनती होता है और मेहनत करके अपने जीवन को सक्सेसफुल बनाता है। फर्स्ट फैलेंज नुकीला है तो कार्य के प्रति जिद अच्छी खासी होगी और बैंड हो रहा है, तो जब बैंड होता है तो व्यक्ति का अच्छा खासा समय दोस्ती यारी में जाता है। ऐसे लोग चुटकी बजाकर लोगों से दोस्ती करते और अच्छा खासा जीवन का समय दोस्तों के बीच में जाता है। यहाँ पर सेकेंड फैलेंज है तो अच्छा, लॉजिक के साथ, तथ्यों के साथ अपनी बात तो सामने रख पाएंगे, पर कहीं ना कहीं पैडिंग कम है इस फैलेंज पर। तो व्यक्ति में जो अपने हितों की रक्षा करनी रहती है वहाँ पर कमजोर रहते हैं, कॉम्प्रोमाइजिंग नेचर होता है व्यक्ति का। इनकी गुरु की उंगली थोड़ी सी बड़ी है और बैंड हो रही है, तो धार्मिक भावना अच्छी खासी होगी, पर थोड़ी सी सूर्य की उंगली से बड़ी है। तो जब ये उंगली थोड़ी सी भी बड़ी होती है तो व्यक्ति को ईगो प्रॉब्लम बहुत सताता है। जिसको बोल पाते वहाँ तो ठीक है, जिसको नहीं बोल पाए तो मन में अंदर ही अंदर मन कचोटते रहता है। ये एक माइनस पॉइंट व्यक्ति को झेलना पड़ता है जीवन भर। छोटी-छोटी बातों में ईगो हट हो जाता है।
छोटी उंगली देखे तो थोड़ी सी छोटी रह रही है, तो व्यक्ति 15 से 20 परसेंट जो मैं वस्तुएँ गिना रहा हूँ उसमें कहीं ना कहीं थोड़ी सी कमी रहेगी। डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट, अकाउंट, ये सारी चीज़ों में कहीं ना कहीं थोड़े से कमज़ोर रहेंगे अपने जीवन में। अब इनके दूसरे फोटोग्राफ्स का हम सहारा लेते और उस फोटोग्राफ में देखते तो ज़्यादा स्पष्टता से इनका ये इनका बुध पर्वत, बुध पर्वत पर देखे तो एक खड़ी लाइन है और यहाँ पर ट्रायंगल बन रहा है। ये ट्रायंगल व्यक्ति को व्यापार कुशल बनाता है। काफ़ी एक्सपर्ट होते हैं व्यापार करने में, बिजनेस करने में काफ़ी मास्टर माइंड होते। और थोड़ी सी ये लाइन बैंड हो रही है तो जो पत्नी मिली होगी वो थोड़ी सी डोमिनेटेड, मैं ये नहीं कहता हूँ बहुत ज़्यादा होगी, पर थोड़ी सी डोमिनेटेड माइंड की होंगे इनके धर्मपत्नी। और बुध पर्वत अच्छा है तो व्यक्ति सुंदर होता है, वाणी उसकी अच्छी होती है, व्यापार के गुण काफ़ी अच्छे पाए जाते हैं। अब सन माउंट पे भी देखे तो यहाँ से एक हल्की सी रेखा चल रही है और एक रेखा यहाँ से निकलकर आगे चल रही है। तो जो सन लाइन है वो भी यहाँ से शुरुआत हो रही है लगभग 57 के आसपास से। 57 के आसपास से इनको कंफर्टेबल इनकम कम मेहनत में जीवन में आती रहेगी। और एक मल्टीपल प्रॉपर्टी की साइन बहुत अच्छी बनी हुई है, तो जीवन में प्रॉपर्टी या तो आप अच्छी बनाओगे, खरीदोगे या निर्माण करोगे। और एक ऐसी साइन है, इसमें जजमेंट नहीं लग रहा है, यहाँ से निकलकर ये क्रॉस बना रही है। जो इन्होंने कहा भी है कि मुझे जीवन में ऑब्स्टिकल भरपूर आते हैं। अब यहाँ पर कोई राहु रेखा इनके कोई काट नहीं रही है, तो ऑब्स्टिकल हो ना हो इस क्रॉस के कारण आते होंगे। क्योंकि जब यहाँ पर क्रॉस होता है तो या तो पिता के साथ संबंध अच्छे नहीं होते, या पिता से दूर रहना पड़ता है, या पिता का साया बहुत छोटी उम्र में चला जाता है। एक तो चीज़ ये हो गई। दूसरी, कहीं ना कहीं व्यक्ति थोड़ा सा भी आगे बढ़ा तो या तो लोग इनके टांग खींचने वाले मिलते, या परिस्थितियां इस तरह से निर्माण हो जाती कि व्यक्ति को पीछे आना पड़ता है। तो ये क्रॉस के कारण ये माइनस पॉइंट है, मैं इसका उपाय इनको दे दूंगा, बहुत आसान उपाय है। यहाँ पर एक विद्या रेखा भी बनी है, तो व्यक्ति को बहुत बेसिक नॉलेज बहुत अच्छा खासा होता है और इसके कारण व्यक्ति अपने जीवन में सक्सेसफुल भी रहता है और लोग इनको पूछ पूछ कर काम करते हैं। और ये बचपन से सिलसिला चलता है, जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाएगी वैसे वैसे ये सिलसिला बढ़ते जाएगा। इनके पाम में देखे तो एक रेखा यहाँ से निकली और ये अर्ध शुक्र वलय जैसी स्थिति पैदा होती है। ये बहुत बार व्यक्ति को पॉलिटिकल लाभ भी कराती है, या अर्ध शुक्र वलय के कारण व्यक्ति को मूड स्विंग का प्रॉब्लम रहता है। सुबह अलग होगा मूड, दोपहर को अलग, शाम को अलग, रात को अलग, इस तरह का प्रॉब्लम भी व्यक्ति को फेस करना पड़ता है। पर ये पैसा देती है, पर इनका जो एक्सपेक्टेशन है वो लेवल का पैसा ये साइन भी नहीं देती। शनि पर्वत एकदम फ्लैट है तो आलस्य क्या होता है इनको पता ही नहीं होता। और यहाँ पर कंटिन्यू रेखाएँ चल रही है तो बुढ़ापे तक इनकम जीवन में आती रहेगी, कंफर्टेबल इनकम करते रहेंगे। अब इनके गुरु पर्वत को देखें तो गुरु पर्वत छोटा है, तो कभी न कभी इनको परिवार से दूर रहने का मौका जीवन में आएगा। मैं ये नहीं कहता हूँ कि सांसारिक और पारिवारिक प्रॉब्लम जीवन में रहेंगे, पर ये व्यक्ति को इस तरह का पर्वत परिवार से दूर सेटल करवाता है। और सेम चीज़ देखे तो इनकी जीवन रेखा से इस तरह से रेखा जा रही है, तो ऐसे लोग विदेश में जाकर भी सेटल होते हैं। इसी गुरु पर्वत पर देखे तो अच्छे खासा स्क्वायर बना हुआ है, तो व्यक्ति 32 साल के पहले कोई ना कोई प्रॉपर्टी खरीदता है और 36 साल में अथॉरिटी पोजीशन पर पहुंचता है और बोलने के कार्य में व्यक्ति महारत हासिल करता है और बड़े घर में रहने का सौभाग्य प्राप्त होता है। और एक दो लाइनें अर्ध शुक्र वलय, अर्ध गुरु वलय बन रहा है और मल्टीपल इनकम के सोर्स, आड़ी रेखाएं बन रही है तो मल्टीपल इनकम के सोर्स भी क्रिएट होते हैं और व्यक्ति सेवाभावी भी होता है। ये सारे गुण इनको प्राप्त हो रहे हैं और एक कंटिन्यू रेखा चल रही है, ये व्यक्ति को कंटिन्यू प्रोग्रेस दिलाती रहेगी। अंदरूनी मंगल देखे तो काफ़ी अच्छा है, तो शरीर की एनर्जी अच्छी खासी रहेगी इनके जीवन में। और जब उभार रहता है तो बचपन के दिनों में और जवानी में व्यक्ति थोड़ा सा अपशब्दों का प्रयोग ज़्यादा करता है, पर जैसे जैसे उम्र बढ़ती है वैसे वैसे कमज़ोर होता है, यानी कमज़ोर नहीं, अपशब्दों का प्रयोग थोड़ा सा कम हो जाता है, पर वो आदत जाती नहीं। दूसरी चीज़, इनका भारी मंगल भी अच्छा है और अंदरूनी मंगल भी अच्छा है, तो मेरी इनसे सलाह है प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट किया करें तो आपको काफ़ी भारी लाभ जीवन में प्राप्त होगा। ये शरीर की एनर्जी अच्छी खासी देता है और भारी मंगल व्यक्ति काफ़ी साहसी होता है और साहस से अपने जीवन का डेवलपमेंट करता है।
प्लस जब किसी से मिलता है तो एनर्जी के साथ मिलता है, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता है और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। चंद्र पर्वत काफ़ी सुंदर है और यहाँ पर रेखा है कंटिन्यू। ऐसे लोगों में सिक्स सेंस होता है, जिनके चंद्र पर्वत पर ज़्यादा लाइनें दिखे आपको तो ये लोग सिक्स सेंस रखते अपने जीवन में। यानी कोई हेलो भी बोल दे तो सामने वाले को तुरंत ये कैच कर सकते हैं कि ये किस तरह का आदमी होगा। इतना अच्छा सेंस होता है, प्लस यात्राएँ भरपूर करवाती है और जीवन रेखा से भरपूर रेखाएँ इनकी यहाँ पर जा रही है। ऐसे लोगों का विदेश में आना जाना, लॉन्ग स्टे या सदा के लिए विदेश में बसना बहुत आसान होता है। और इनका गुरु पर्वत भी जिस तरह का है तो कभी ना कभी इनको परिवार से दूर कहीं ना कहीं और दूर सेटल करवाएगा, या नहीं भी हुए तो आना जाना कंटिन्यू लगा रहेगा विदेश में। एक चीज़ ये, चंद्र पर्वत अच्छा है तो विदेश से संबंध आएगा जरूर इनका, किसी न किसी रूप से, चाहे इनके द्वारा आए, इनके द्वारा ही दिख रहा है। दूसरी चीज़ है, चंद्र पर्वत अच्छा होता है तो व्यक्ति नई नई चीज़ें करने का शौकीन होता है, अच्छा परचेसर होता है, रिफाइंड सोच होती है, पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी कोई ना कोई वस्तु इनको बहुत भाती है। ये सारे गुण व्यक्ति को चंद्र पर्वत के द्वारा मिलते हैं। और एक रेखा बुध रेखा चल रही है तो इस तरह की रेखा भी व्यक्ति को सक्सेसफुल बनाती है। पर यहाँ पर ना ग्रेटर ट्रायंगल बन रहा है और बहुत छोटा सा मनी ट्रायंगल बन रहा है, तो इनकम का जो सोर्स होगा वो वो लेवल का नहीं होने वाला जो ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं या उसका, पर फिर भी ये बुध रेखा सफलता तो इनको दिलाएगी। अब चलते शुक्र पर्वत पर। शुक्र पर्वत पर देखें, एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, चार लाइन, ये सारी लाइनें लग्जरियस लाइफ देती है व्यक्ति को जीवन भर। व्यक्ति के पास पैसा हो या ना हो, पैसा भी देती है ये लाइन, हो ना हो का सब्जेक्ट ही नहीं आता। ये लाइनें पैसा भी देती है और अच्छी लाइफस्टाइल देती है। ये लाइनें व्यक्ति बहुत अच्छी तरह से जीता है और पैसा भी अच्छा कमाता है। और शुक्र पर्वत भी अच्छा है तो व्यक्ति पैसा कमाने में एक्सपर्ट होता है, बन ठन के रहता है, खुद का प्रेजेंटेशन अच्छा होता है और गर्मी इनको सहन नहीं होती।
काफ़ी अच्छा शुक्र पर्वत है। अब इनकी हृदय रेखा पर चले तो हृदय रेखा कंप्लीट गुरु पर्वत से बैंड होकर कर्व लेकर आगे बढ़ रही है और यहाँ पर फ्लट लाइन भी है। व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है और उसके बाद खुशी ढूंढता है। और जब गुरु पर्वत से इस तरह से बैंड होती है तो व्यक्ति भावनाओं में भी निर्णय लेता है, थोड़ा सा भावुक भी होता है और भरोसे लायक इंसान होता है। किसी के सौ रुपये भी बाकी होंगे तो सामने से याद करके देकर आएगा और काफ़ी अच्छी हृदय रेखा है। हाँ, थोड़ी सी झंझटें जीवन में, मैं ये नहीं कहता बहुत ज़्यादा रहेगी, हल्की सी झंझटें रहेगी, पर बाकी उत्तम जीवन जिएँगे। पैसा भले वो लेवल का न कमाए पर जीवन काफ़ी अच्छा उत्तम जिएंगे। सेम इसी तरह की माइंड लाइन देखे तो माइंड लाइन पर सीधा यहाँ से गुरु पर्वत से शुरू होकर ये नॉन स्टॉप यहाँ तक चल रही है। जब इतनी अच्छी माइंड लाइन हो और इतनी बड़ी हो तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा बुद्धिशाली होता है और अपने बुद्धि के बल पर ट्रिमेंडस ग्रोथ करता है। दूसरी चीज़, ये लोगों में बहुत बार ये लाइन जब सीधी होती है तो ये लोग 10 मिनट सीधा खड़ा नहीं रह पाते। कमर में एक थोड़ा सा अलग ही तरह का दर्द होता है ऐसे लोगों में। बिना सपोर्ट के बैठने में भी तकलीफ होती है, ये जनरली देखा गया। काफ़ी अच्छी माइंड लाइन है, बहुत अच्छा, पाँच मिनट भी फालतू समय नहीं गवाते होंगे, कोई ना कोई नॉलेज लेने की कोशिश करते होंगे। सेम इनकी जीवन रेखा भी, जैसे शुरुआत में बताया, एक रेखा ये और एक रेखा ये, इस पीरियड में कोई ना कोई इनके साथ अनहोनी हुई होगी। उसके बाद ऐसी कोई राहु रेखा इनके पूरी लाइफ लाइन को काट नहीं रही है। हाँ, कोई छोटी सी बारीक होगी तो अलग बात है। तो इससे अच्छा और कौन सा हाथ हो सकता है जिनके जीवन में रुकावटें न बटा ना हो। एक राहु रेखा जब काट लेती है तो किस तरह का जीवन कष्टमय होता है, उस राहु रेखा वालों को पूछो जिनके हाथ में बड़ी बड़ी मोटी मोटी राहु रेखाओं ने काटा रहता है। बहुत ट्रिमेंडस पेन उठाना पड़ता है। ऐसा कोई पेन आपके हाथ में दिख नहीं रहा है और पूरी जीवन रेखा इस तरह से घुमाव ले रही है तो पारिवारिक सोच वाला व्यक्ति बनता है, प्लस परिवार के प्रत्येक व्यक्ति से टच में रहने वाला होता है। और ये रेखा इनको विदेश में सेटल कराने में सक्षम है या विदेश में आना जाना लगा रहेगा।
अब यही रेखा बढ़कर इस तरह से टच हो जाए तो ग्रेटर ट्रायंगल बन जाए तो अच्छी खासी संपत्ति व्यक्ति अपने जीवन में जमा करता है। अब इनकी फेट लाइन को देखें तो पहले इस फेट लाइन पर नज़र करते हैं, ये काफ़ी हल्की हल्की होकर आगे बढ़ रही है और यहाँ पर लगभग 28 के आसपास या 27 के आसपास कोई ना कोई आर्थिक नुकसान का भी इनको सामना करना पड़ा होगा और उसके बाद ये रेखा सीधी चलकर आगे बढ़ रही है और ये पीरियड में एक आर्थिक नुकसान आएगा, लगभग ये होगा 42 43 के आसपास। इस पीरियड में इनको कोई ना कोई आर्थिक नुकसान का सामना करना पड़ सकता है और ये सीधी चलकर आगे बढ़ रही है। और सेम यहाँ पर देखें तो एक और fate line, double fate line है तो करोड़पति तो व्यक्ति ऐसे ही बन जाता है अगर डबल फेट लाइन है तो। और इसको भी 36 के आसपास, 35 के आसपास इसको भी ये रेखा काट रही है। अगर ये रेखा काट कर आगे निकलती होगी तो आर्थिक नुकसान, नहीं तो ये इन्वेस्टमेंट की ओर इशारा जाता है इस पीरियड में। पर यहाँ तो आर्थिक नुकसान 43 के आसपास दिख ही रहा है और ये चलकर सीधी चली और यहाँ आकर स्टॉप हो गई और यहाँ से एक हल्की सी रेखा चली, यहाँ से एक और रेखा व्यवसाय इनका चालू होगा और वो आगे बढ़ेगा और यहाँ से एक और व्यवसाय शुरू होगा, यानी बुढ़ापे तक इनकम आती रहेगी। पर ये जो एक्सपेक्ट कर रहे वो चीज़ इनके हाथ में तो नहीं दिख रही है। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।